Hello friends, welcome to our YouTube channel Competition Math Point. दोस्तों, हम लोगों ने RRB group D set practice को स्टार्ट किया था, जिसमें हम लोगों ने सेट नंबर छः तक देखा था। आज हम लोग इस वीडियो में सेट नंबर साठ को देखेंगे। दोस्तों, स्टार्ट करने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, जिससे कि आपको आरआरबी ग्रुप डी का सेट प्रैक्टिस का सोल्यूशन मिलता रहेगा। आप इस बुक को प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, जहां से आप इस बुक को प्ले स्टोर से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम तीनों पे फॉलो कर सकते हैं, जिस आ, वहाँ भी आपको वीडियो की नोटिफिकेशन वगैरह मिलती रहेगी। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा वॉच करें, क्योंकि ये जो सेट प्रैक्टिस होते हैं इनमें आपको मिसलेनियस प्रश्न देखने को मिलेंगे। सभी के सभी चैप्टर से आपको इसमें प्रश्न देखने को मिलेंगे। जब आप सेट प्रैक्टिस स्टार्ट करते हैं करने के लिए तो आपको ये पता चलता है कि मेरा कौन सा चैप्टर पे कितना आ, पकड़ है, कितनी मजबूत है, ठीक है। तो यही इससे एक फ़ायदा होता है और कुछ नहीं है। तो चलिए देखते हैं सेट नंबर सात का फर्स्ट प्रश्न कौन सा हो जाएगा। तो यहाँ पे बारह नंबर ही हमारा पहला प्रश्न होगा, ठीक है। कौन सा नंबर? बारह नंबर। तो देख लेंगे बारह नंबर प्रश्न क्या कहता है। देखिए, रहीम ने पंद्रह मिनट की देरी से अपना यात्रा शुरू की, जिसके कारण वह अपने गंतव्य पर समय से पहुंचने के लिए पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा के स्थान पर चौवन किलोमीटर प्रति घंटा की गति से कार चलानी पड़ी। इस यात्रा के दौरान तय की गई दूरी बतानी है, ठीक है। तो देखिए, गया कितना, अगर हम लोग इसको करना चाहें तो बहुत ही आसान तरीके से कर सकते हैं। सो देखिए सो देखिए क्या कर सकते हैं। दूरी पूछा है तो दूरी निकालने का डायरेक्ट आप कर सकते हैं। दूरी के लिए एक्स इंटू वाई बाई में एक्स माइनस वाई इंटू में टाइम, ओके। यही सूत्र का यूज करके आप आराम से दूरी निकाल सकते हैं। एक्स इंटू वाई होता है चाल, जो भी चाल दे रखा है, तो एक्स एगो चाल दे रखा है पैंतालीस का और दूसरा चाल दे रखा है चौवन का। फिर इसी दोनों का अंतर लिखना है। यहाँ माइनस नहीं देखना है कि हम माइनस में, सिर्फ अंतर लिखना है। चौवन में से पैंतालीस घटेगा तो नौ आएगा, और इंटू में टाइम, टाइम पंद्रह मिनट है, मिनट को घंटा में कन्वर्ट तो साठ, ओके। पंद्रह चौका साठ, नौ छः, नौ से ये कटेगा नौ छः चौवन, चार से दो दूना चार, ये तीन दूना छः, यानी कि पैंतालीस गुना तीन कितना हो जाएगा, पैंतालीस दूना नब्बे, पैंतालीस एक सौ पैंतीस, और बट्टा में दो, एक सौ पैंतीस बट्टा दो का मतलब कितना हो जाएगा, छः दूना बारह, एक पाँच, सात दूना चौदह पॉइंट फाइव किलोमीटर, ओके, सड़सठ point five kilometre A number option. तो ये बहुत ही आसानी तरीके से ऐसे आप निकाल सकते थे, ठीक है। तो मैंने जो फार्मूला लिखा है ये डायरेक्ट दूरी आ जाएगा, ओके। नेक्स्ट देखिए ट्वेंटी फाइव, यदि 24 आदमी किसी कार्य को 7 घंटे प्रतिदिन कार्य करके 27 दिनों में पूरा करता है, देखिए 24 आदमी किसी काम को, कोई काम है, मान लेते हैं कि एक कोई काम है, 7 घंटे में 27 दिन में कंप्लीट करता है। ओके, काम को कहाँ डालेंगे, नीचे और बराबर। कहता है कि 14 आदमी इसी काम को, जो काम पहले हो रहा था, तो एक काम पहले हो रहा था तो एक ही काम को 9 घंटे प्रतिदिन कार्य करके कितने दिनों में पूरा करेगा, तो 100 दिनों में पूरा करेगा। नौ तिरी सत्ताईस, ठीक है, सात दूना चौदह और दो से ये बारह दूना चौबीस, यानी कि एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, बारह और तीन, बारह तिहाई छत्तीस। देख लीजिए C number. Okay, next twenty seven देखिए क्या कहता है। ए बी सी डी आयत के मध्य बिंदु ए बी बराबर दस सेंटीमीटर है। यदि आयत की एक भुजा बारह सेंटीमीटर है तो ए बी सी डी का क्षेत्रफल क्या होगा। ए बी सी डी का क्षेत्रफल मतलब ये अंदर वाले आयत का क्षेत्रफल हमको बताना है। अगर हम लोग इस बाहर वाले क्षेत्रफल में से, मतलब ये टोटल का क्षेत्रफल निकाल कर और ये चारों का जो ये त्रिभुज जो बन रहा है इसका क्षेत्रफल घटा दे तो जो बचेगा सो ये वाला क्षेत्रफल बचेगा। ओके, तो मैं इसको क्या करूँ, सो देखिए मैं फिगर पहले ड्रॉ करता हूँ, फिगर से आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे एक बिंदु, इसको इससे मिलाया गया, इसको इससे, इसको इससे और इसको इससे। ठीक है, कहता है कि ए बी दस सेंटीमीटर है, ये दस सेंटीमीटर है। ठीक है, तो ये जब ए बी दस होगा तो ये भी दस होगा। ठीक है, या फिर आप छोड़िए, अभी बाद में चर्चा करेंगे। ए बी सी डी कहता है कि एक भुजा बारह है, ये मान लीजिए कि एक भुजा यदि बारह है तो ये मध्य बिंदु है तो आधा आधा होगा, ये छः होगा तो ये भी छः होगा। आमने सामने की भुजा बराबर होती है आयत में, तो ये छः तो ये छः तो ये भी छः होगा तो ये भी छः होगा। ओके, आपको ट्रिपलेट याद होना चाहिए था, तीन चार पाँच, क्या तीन चार पाँच। ओके, अब देखिए अगर ये छः ये छः ये दस है, ठीक है, तो ये वाली भुजा आपको निकल जाएगा। ट्रिपलेट पाँच का दो गुना ये कर्ण होगा, यहाँ नाइन्टी डिग्री बनेगा तो ये कर्ण होगा, यानी कि पाँच का दो गुना दस है, चार का दो गुना आठ होगा, तीन का दो गुना छः हमको दिख रहा है, ये छः है ये दस है, तो ये वाला कितना हो जाएगा आठ, ये आठ, तो यहाँ से यहाँ तक का आठ होगा तो ये भी आठ हो जाएगा। ओके, अगर ये भी आठ होगा तो ये भी आठ होगा। ठीक है, इतना तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब ये दस है तो आमने सामने की भुजा के योग्य दस हो जाएगा, यानी कि आठ छः दस, आठ छः तो ये भी दस होगा और ये भी क्या हो जाएगा दस। अब आप डायरेक्ट निकाल सकते हैं आयत का क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल और माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल।
ठीक है, आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई। ये लंबाई है छः छः बारह इंटू में चौड़ाई कितना है आठ आठ सोलह और माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल, एक त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल दीजिए, ऐसा ऐसा क्या वो त्रिभुज है, एक दो तीन चार, चार गो से गुना कर दीजिए। फोर इंटू में त्रिभुज, त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है one by two into base into height, one by two into में बेस कितना है आठ इंटू में छः, सोलह दूना बत्तीस, सोलह एकम सोलह और तीन उन्नीस, दो से ये कटेगा दो बार में, आठ छक अड़तालीस, अड़तालीस दूना कितना होता है छियानवे, घटाइएगा कितना हो जाएगा बारह में से छः छः, ये आठ अट्ठारह में से नौ तो नौ, यानी कि छियानवे। तो अंदर वाले का क्षेत्रफल कितना आ जाएगा ninety six, B number option. Okay, आगे ट्वेंटी एट, दो रेलगाड़ियाँ जो कि 121 मीटर और निन्यानवे मीटर लंबी है, ठीक है, तो मीटर में है रेलगाड़ी है तो लंबाई तो हमेशा जुड़ेगा, तो 121 और प्लस निन्यानवे ये हो गया दूरी, और बराबर होता है चाल गुना समय, ठीक है। चाल दे रखा है 40 किलोमीटर प्रति घंटा और 32 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, वो भी क्या विपरीत दिशाओं में, तो चाल भी क्या होगा जुड़ेगा, 40 प्लस बत्तीस, इस किलोमीटर में इसको मीटर प्रति सेकंड में बदलेंगे तो पाँच बट्टा अठारह से गुना करना होगा, और पार करने में लेता है कितना सेकेंड, यही टाइम बताना है, गुना टी, तो जो टी आएगा सो आपका आंसर हो जाएगा। एक सौ इक्कीस और निन्यानवे कितना हो जाएगा एक सौ दो सौ बीस बराबर, इधर चालीस बीस तीस सत्तर दो बहत्तर इंटू में पाँच बट्टा अट्ठारह इंटू में टी, अठारह चौक बहत्तर, पाँच चौका बीस, बीस से बीस कट गया, यानी कि टी बराबर कितना हो जाएगा बाईस, सॉरी पाँच चौका बीस, एक जीरो से एक जीरो ये कटेगा ग्यारह बार में, ठीक है, माफ़ कीजिएगा ग्यारह आएगा, ग्यारह सेकेंड। बीस से इसको काटेंगे एक जीरो से एक जीरो कटेगा, बचेगा दो, दो से बाईस कटेगा ग्यारह बार में, जो कि ए नंबर है। ओके, नेक्स्ट ट्वेंटी नाइन, एक व्यक्ति अपनी आय का साठ प्रतिशत खर्च करता है, यदि उसकी मासिक आय तीन हजार रुपया है तो उसकी मासिक बचत कितना है। देखिए कि आय बराबर क्या होता है, आय बराबर होता है खर्च और प्लस बचत, ठीक है। अगर आय उसका सौ रुपया होगा, ठीक है, तो खर्च कितना करता है साठ, तो बचत कितना करेगा सौ पुराने के लिए चालीस ऐड करना होगा, ठीक है। इतना चीज़ आपको ये कॉमन सी बात है पता होनी चाहिए थी। कहता है उसकी मासिक आय तीन हज़ार रुपया, आय कितना होता है सौ प्रतिशत के बराबर, यानी कि उसका सौ प्रतिशत जो आय है, आय कितना है तीन हज़ार रुपया। कहता है उसका मासिक बचत कितना रुपया है, ठीक है, तो मासिक बचत कितना है चालीस यूनिट, तो चालीस यूनिट का मान निकाल दीजिए। ये दो जीरो से दो जीरो कटेगा, यानी कि चालीस तिहाई एक सौ बीस पर एक जीरो, यानी कि बारह सौ रुपया। उसकी बचत कितनी हो गई बारह सौ, देख लीजिए डी नंबर। आगे थर्टी नंबर देखिए प्रश्न क्या कहता है, ए बी बारह हज़ार रुपया एवं सोलह हज़ार रुपया निवेश करके एक साझेदार में साझेदारी करते हैं। आठ माह पश्चात सी पंद्रह हज़ार रुपये की पूंजी लेकर व्यापार में प्रवेश करता है। दो वर्ष पश्चात पैंतालीस हज़ार छः सौ के लाभ में सी का हिस्सा बताना है कि क्या हुआ। देखिए दोस्तों बहुत ही आसान प्रश्न है। ए बी सी, ए लगाया बारह हज़ार, बी लगाया सोलह हज़ार और सी कितना लगाया पंद्रह हज़ार। ओके, देखिए टोटल समय है दो वर्ष, यानी कि इसका पूंजी रहा होगा चौबीस महीना के लिए। दो वर्ष का मतलब चौबीस महीना, इसका भी पूंजी रहा होगा चौबीस महीना, लेकिन सी जो है आठ महीना बाद आया, यानी कि चौबीस में से आठ महीना घटा दीजिए तो सी का पूंजी रहेगा सोलह महीना। ठीक है, क्योंकि सी तो सोलह महीना बाद आया, मतलब आठ महीना बाद आया, आठ माह पश्चात सी जो है पूंजी लेकर आया। ठीक है, अब इस रेशियो को पहले काट कर छोटा कर लीजिए, दो जी तीन जीरो तीन जीरो तीन जीरो। ठीक है, चार से काटते हैं, चार तिहाई बारह, चार छक चौबीस, चार चौका सोलह, फिर चार से ये कटेगा चार, चार चौका सोलह, छः चौका चौबीस, फिर कटेगा तीन से काट देते हैं तीन, तीन दूनी छः और पाँच तिहाई पंद्रह। अब नहीं कटेगा, यहाँ सिर्फ छः है, यहाँ चार दूना आठ है और यहाँ पाँच है। टोटल कितना का लाभ हुआ सो देखिए, लाभ बता रहा है पैंतालीस हज़ार छः सौ, तो पैंतालीस हज़ार छः सौ में बांट दीजिए, आठ छः चौदह पाँच उन्नीस, उन्नीस दूना अड़तीस, फिर दो पाँच दो सात और छः छिहत्तर, उन्नीस दूना अड़तीस, उन्नीस तिहाई संतावन, उन्नीस चौक छिहत्तर पर डबल जीरो, यानी कि एक यूनिट का मान हो गया चौबीस सौ। पूछा गया है क्या सी का हिस्सा, सी क्या यूनिट है पाँच यूनिट, पाँच गुना में एक यूनिट का मान चौबीस सौ, यानी कि चौबीस पच्चीस होता है एक सौ बीस पर डबल जीरो, यानी कि बारह हज़ार रुपया। सी को कितना मिलेगा बारह हज़ार, ए नंबर। ओके, आगे थर्टी वन, एक अट्ठाईस सेंटीमीटर व्यास वाले अर्धवृत्त की परिधि डैश होगी। ठीक है, व्यास दे रखा है, डायमीटर दे रखा है अट्ठाईस सेंटीमीटर, परिधि क्या होता है, देखिए यहाँ पे वृत्त की परिधि नहीं है, हमको पूछा है अर्धवृत्त की परिधि। ओके, तो अर्धवृत्त की परिधि, देखिए परिधि बराबर होता है pi r plus two r. Okay, इसी को कहते हैं अर्धवृत्त की परिधि। आपको कहीं कहीं ऐसा भी देखने को मिलेगा, दोनों में आर कॉमन है, आर को बाहर निकाल लीजिए तो पाई प्लस टू। ठीक है, तो ये इस बात के लिए कंफ्यूज नहीं होइएगा, बहुत सारे स्टूडेंट के मन में ये डाउट होता है कि सर फार्मूला गलत लिखवा दिए हैं। अरे यहीं से अगर हम आर कॉमन ले लिए तो यहाँ पाई बचा, यहाँ टू बचा, तो पाई प्लस टू कर दिए। अगर इसी में आर से गुना कर देंगे तो pi r plus two r होगा। ओके, अब हमको दे रखा है कि अर्धवृत्त का व्यास दे रखा है अट्ठाईस सेंटीमीटर, तो त्रिज्या क्या होता है डायमीटर का आधा, अट्ठाईस का आधा कितना हो जाएगा चौदह सेंटीमीटर।
अब अर्धवृत्त की परिधि देखिए, आर आर का वैल्यू हो गया चौदह इंटू में पाई, पाई का मान लेना है बाईस बट्टा सात, अब प्लस में टू तो टू, चौदह, अब देखिए सात दूना चौदह, बाईस और चौदह कितना जाएगा, बाईस चार छब्बीस दस छत्तीस, अब बट्टा में सात, सात दूना यानी कि छत्तीस दूना बहत्तर सेंटीमीटर, स्क्वायर होगा नहीं, ठीक है, बहत्तर centimetre, option number C. Next देखिए थर्टी टू, इतिहास की परीक्षा में संपूर्ण कक्षा का औसत अस्सी अंक था, ठीक है, संपूर्ण कक्षा का औसत अंक कितना था, अस्सी था। तो संपूर्ण कक्षा का यानी कि टोटल जो है संपूर्ण मतलब क्या सौ प्रतिशत रहा होगा कक्षा में विद्यार्थी जिसका औसत अंक अस्सी था, तो टोटल अंक कितना हो जाएगा आठ हजार, ठीक है, टोटल अंक कितना हो गया आठ हजार। अब कहता है कि यदि दस प्रतिशत विद्यार्थी ने पंचानवे अंक प्राप्त किया, दस प्रतिशत ने पंचानवे अंक प्राप्त किया तो टोटल ने कितना अंक प्राप्त किया होगा नौ सौ पचास। फिर कहता है कि बीस प्रतिशत विद्यार्थी ने नब्बे, बीस प्रतिशत ने नब्बे प्राप्त किया तो टोटल ने कितना किया होगा जीरो जीरो नौ दूना अट्ठारह। तो बाकी कक्षा में अन्य विद्यार्थी, तो ये दोनों मिलाकर कितना हो गया तीस प्रतिशत, और कितना अंक अर्जित किया तो देखिए जीरो पाँच आठ नौ आठ सत्रह एक और एक दो, सत्ताईस सौ पचास अंक अर्जित किया। तो टोटल एक सौ में से अगर तीस अंक निकल जाएगा, मतलब तीस को विद्यार्थी निकल जाएगा तो बचेगा कितना सत्तर प्रतिशत विद्यार्थी, और टोटल अंक कितना निकल जाएगा इधर आठ हजार में से घटा लीजिए कितना सत्ताईस पचास को, तो कितना जाएगा जीरो, पाँच में से दस में से पाँच जाएगा पाँच, नौ में से सात जाएगा दो, ये सात में से दो जाएगा पाँच, यानी कि बावन पचास हो जाएगा सत्तर गो का, ठीक है। तो हमको एवरेज बताना है तो संख्याओं का योग्य, योग्य तो यही है बावन पचास अब बटा संख्या सत्तर, एक जीरो से एक जीरो, सात सत्ते उनचास और फिर तीन पाँच सात पचे पैंतीस, यानी कि कितना हो जाएगा पचहत्तर। तो शेष का कितना था पचहत्तर, C number. Okay next thirty three देखिए, दिए गए समय में एक कारीगर अपने कार्य की सामान्य दर का साढ़े बारह प्रतिशत बढ़ाकर पंद्रह वस्तुएं ज़्यादा पैदा कर सकता है। यदि वह अपने सामान्य दर से अस्सी प्रतिशत पर कार्य करता तो कितनी वस्तुएं उत्पादित करता। प्रश्न कुछ नहीं है, सिर्फ लैंग्वेज का खेल है। ओके, साढ़े बारह प्रतिशत बढ़ा रहा है और पंद्रह वस्तुएं क्या कर रहा है, ज़्यादा पैदा कर रहा है। तो साढ़े बारह प्रतिशत को तोड़ेंगे तो साढ़े बारह को बारह दूना चौबीस और एक पच्चीस बट्टा दो प्रतिशत के लिए वन अपॉन सौ, पच्चीस चौका सौ, यानी कि एक बट्टा आठ। देखिए कि एक बट्टा आठ वो कर रहा है, मतलब क्या कि एक वो बढ़ा रहा है, नीचे वाला यदि जैसे मूलधन होता है तो ऊपर वाला ब्याज होता है, उसी प्रकार कि यहाँ पे नीचे वाला जो है वस्तुएँ पैदा करना है, लेकिन करता कितना है पंद्रह को, यानी कि एक यूनिट का मान आपको दे रखा है पंद्रह, एक यूनिट का मान पंद्रह, तो आठ यूनिट का मान कितना हो जाएगा एक्स, तो एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, यानी कि एक सौ बीस गो वस्तु टोटल बना रहा है, ठीक है। अब कहता है कि अपने सामान्य दर पे अस्सी प्रतिशत, ये जो एक सौ बीस वस्तु बना रहा है, अब एक सौ बीस वस्तु जो है बनाएगा वो अस्सी प्रतिशत पर कार्य करे, मतलब टोटल सौ अगर करेगा तो एक सौ बीस बनाएगा, ठीक है। टोटल अगर सौ प्रतिशत कार्य करेगा तो एक सौ बीस को बनाएगा, लेकिन कार्य कर रहा है अस्सी प्रतिशत, प्रतिशत के लिए सौ, दो जीरो से दो जीरो, बारह अठे छियानवे, यानी कि कितना वस्तु बनाएगा छियानवे वस्तु बनाएगा, डी नंबर। ओके नेक्स्ट देखिए थर्टी फोर, अट्ठासी को दो पाँच छः नौ के अनुपात में विभाजित किया जाए तो रुपया से संबंधित का अनुपात क्या होगा, दो पाँच छः नौ, बांटना कितना है अट्ठासी रुपया को। देखिए कितना होता है, पाँच दो सात, सात छः तेरह, तेरह सात बीस और दो बाईस, बाईस चौका अट्ठासी, तो एक यूनिट का मान चार, तो दो यूनिट का मान आठ, पाँच यूनिट का मान बीस, छः यूनिट का मान चौबीस और नौ यूनिट का मान छत्तीस। क्या किए, चार से सब में गुना किए, ठीक है, आठ बीस चौबीस छत्तीस, आठ बीस चौबीस छत्तीस, सी नंबर। आगे थर्टी फाइव, यदि एक आयताकार बाग की परिधि 1200 मीटर है एवं लम चौड़ाई से लंबाई का अनुपात तीन पाँच है तो लंबाई मीटर में होगी क्या, ये बताना है। तो आयताकार है, परिधि क्या होता है two into L plus B, ठीक है, ये होता है परिधि, और परिधि कितना दे रखा है 1200। ओके, आपको यहाँ पे लंबाई और चौड़ाई, मतलब कि चौड़ाई से लंबाई का अनुपात दे रखा है, चौड़ाई और लंबाई का अनुपात दे रखा है, ठीक है, कितना तीन पाँच, इसके साथ एक्स लगा लीजिए, ठीक है, टू इंटू यहाँ पे एक्स पुट कीजिएगा, पाँच और तीन कितना हो जाएगा आठ एक्स बराबर बारह सौ, दो से ये कटेगा छः सौ बारह में, आठ से ये कटेगा आठ छः अड़तालीस, आठ सत्ते छप्पन, चार जीरो चार जीरो यानी कि आठ पचे चालीस, यानी कि एक्स का वैल्यू कितना आ गया पचहत्तर। ओके, अब यहाँ पे डायरेक्ट पुट कर दीजिए, आपसे पूछा है लंबाई, लंबाई इधर है पाँच एक्स, पाँच इंटू एक्स का वैल्यू पचहत्तर, यानी कि पचास पच्चीस, सात पचे पैंतीस और दो सैंतीस, तीन सौ पचहत्तर, सी नंबर। ओके, चौड़ाई पूछता तो चौड़ाई में हम लोग पुट कर लेते। आगे थर्टी सिक्स, एक वस्तु की कीमत चालीस प्रतिशत से घटा दी जाती है, मूल्य कीमत में इसको वापस लाने के लिए घटे कीमत में कितने प्रतिशत की वृद्धि करनी होगी। मान लीजिए कि पहले सौ रुपया था, यानी कि सौ प्रतिशत था, चालीस प्रतिशत घटा दिया तो क्या कर दिया, साठ प्रतिशत कर दिया। अब इस साठ प्रतिशत को पुनः सौ प्रतिशत करना है तो कितने की वृद्धि करेगी, चालीस का वृद्धि कितना पे, घटा हुआ मूल्य साठ है और गुना सौ, एक जीरो से एक जीरो, ये तीन बार में, ये बीस बार में, बीस गुना में दस, दो सौ बट्टा तीन, यानी कि छियासठ पूर्णांक दो बट्टा तीन। Okay, option number C. Next thirty seven, यदि थ्री पे पावर एक्स माइनस वाई बराबर सत्ताईस एवं थ्री पे पावर एक्स प्लस वाई बराबर दो सौ तैंतालीस हो तो एक्स का वैल्यू बताना है कि क्या होगा। तो बहुत ही आसान प्रश्न है, देखिए थ्री पे पावर एक्स माइनस वाई बराबर सत्ताईस को भी पावर के रूप में क्या लिख सकते हैं, तो तीन पे पावर तीन, तीन तिहाई नौ, नौ तिहाई सत्ताईस। ओके, अब दोनों का बेस सेम है तो पावर भी आपस में क्या हो जाएगा बराबर, तो एक्स माइनस वाई का वैल्यू कितना हो जाएगा तीन, पावर को बराबर कर दिए। ओके, दूसरा कंडीशन है थ्री पे पावर एक्स प्लस वाई, इस दो सौ तैंतालीस को लिख सकते हैं थ्री पे पावर आ, थ्री पे पावर तीन तिहाई नौ, नौ तिहाई सत्ताईस, तीन तिहाई नौ, नौ तिहाई सत्ताईस, सत्ताईस तिहाई इक्यासी, इक्यासी तिहाई होता है आठ तिरी चौबीस, यानी कि पाँच बार। थ्री पे पावर यहाँ पाँच लिख सकते हैं, तीन पे पावर जब पाँच लिखेंगे तो हो जाएगा दो सौ तैंतालीस, बेस सेम है तो पावर भी आपस में बराबर होगा, एक्स प्लस वाई बराबर फाइव। आपसे एक्स का वैल्यू पूछा है तो यहाँ एक्स प्लस वाई बराबर फाइव, एक्स पूछा है तो वाई को हटाना होगा, वाई से वाई कट जाएगा, एक्स और एक्स टू एक्स, पाँच और तीन आठ, यानी कि टू से आठ कटेगा चार बार में, यानी कि एक्स का value four, option C. Okay, आगे देखिए थर्टी एट, एक बस की गति आठ प्रतिशत बढ़ा देने पर यह पंद्रह मिनट पहले पहुंच जाती है, तो गंतव्य स्थान पर पहुंचने के लिए सामान्य दर पर समय कितना लगेगा ये बताना है। तो स्पीड देखिए कि करता है आठ प्रतिशत बढ़ाता है, मान लीजिए कि पहले सौ था, अब स्पीड को आठ प्रतिशत बढ़ाकर कितना कर दिया तो एक सौ आठ कर दिया, ठीक है, आठ प्रतिशत बढ़ाया तो कितना कर दिया एक सौ आठ। इसको काटिएगा तो ये पचास बार में और ये चौवन बार में, ठीक है, फिर इसको काटिएगा पच्चीस बार में, फिर इसको काटेंगे सत्ताईस बार में। ओके, अब नहीं कटेगा, तो ये स्पीड था। टाइम के रिस्पेक्ट में क्या हो जाएगा, जस्ट इसका अपोजिट, इसको सत्ताईस मिनट लगेगा तो इसको लगेगा कितना पंद पच्चीस मिनट। ओके, जब ये स्पीड बढ़ेगा तो इसको सॉरी स्पीड बढ़ेगा तो टाइम भी घटेगा, ठीक है। तो अब देखिए टाइम में कितना का अंतर है, सत्ताईस से हो गया पच्चीस, यानी कि दो यूनिट का अंतर है, और कहता है कि पंद्रह मिनट पहले पहुंच जाता है, यानी कि पंद्रह मिनट पहले पहुंचता है, तो एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा, एक यूनिट का मान हो जाएगा साढ़े सात मिनट, ठीक है, साढ़े सात मिनट। हमसे सामान्य समय पूछा है, ठीक है, तो सामान्य समय क्या हो जाएगा, आ, इधर वाला होगा सामान्य समय, ठीक है, पंद्रह मिनट पहले पहुंच जाता है तो सामान्य समय ये वाला होगा। सत्ताईस यूनिट है और एक यूनिट का मान है साढ़े सात, ये पॉइंट हटाएंगे तो नीचे में एक जीरो, पंद्रह पचे पचहत्तर, पाँच दूना दस, यानी कि कितना आ जाएगा पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, पंद्रह दूना तीस और दस, चालीस बट्टा दो, और इस ये आएगा मिनट में, ठीक है, ये आएगा मिनट में, तो इसको घंटा में बदलने के लिए साठ से भाग, बारह पचे साठ, आठ पचे चालीस, इक्यासी बार में, फिर काटेंगे तीन से, तीन चौका बारह, सत्ताईस तिहाई इक्यासी, यानी कि कितना आ जाएगा सत्ताईस और बट्टा में चार दूना आठ, आठ तिरी चौबीस और तीन सत्ताईस बट्टा आठ घंटा, यानी कि तीन पूर्णांक तीन बट्टा आठ घंटा, तीन पूर्णांक तीन बट्टा आठ घंटा ए नंबर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए थी। चलिए आगे थर्टी नाइन, नीचे दिए गए रेखा चित्र में एक त्रिभुज पी क्यू आर का क्षेत्रफल दे रखा है, पी पी क्यू आर यानी कि टोटल का क्षेत्रफल दे रखा है छत्तीस। त्रिभुज S Q R, S Q R इसका क्षेत्रफल बताना है। तो हम लोग टोटल के क्षेत्रफल में से ये वाला क्षेत्रफल घटा दे तो जो बचेगा सो ये वाला क्षेत्रफल बचेगा। ओके, तो अगर हम लोगों को देखिए, हम लोग थोड़ा फिगर बना दे ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, ठीक है। यहाँ क्यू पी आर और ये एस है, ये आपको चार दे रखा है, ये पाँच दे रखा है। ट्रिपलेट याद है तीन चार पाँच, ओके, यानी कि ये भुजा अगर चार है ये पाँच है तो यहाँ से यहाँ तक का, क्योंकि नाइन्टी डिग्री नाइन्टी डिग्री के सामने वाली भुजा ये कर्ण है, ठीक है, नहीं दिख रहा होगा, तो ये भुजा ये चार ये पाँच, तो चार पाँच मिल गया, तो जो बचा तीसरा ये तीन हो जाएगा। ओके, अब देखिए यहाँ से यहाँ तक को नहीं पता है तो एक्स मान लेते हैं। अब त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, one by two into base, base तो ये टोटल हो जाएगा क्योंकि हम बड़े वाले त्रिभुज का लिख रहे हैं, ये बड़का वाला त्रिभुज का। ओके, लिख देते हैं त्रिभुज क्यू पी आर, ठीक है, क्यू पी आर बड़ा वाला त्रिभुज, तो वन बाई टू बेस तो ये टोटल हो जाएगा तीन और इंटू में कितना हो जाएगा थ्री प्लस एक्स, इंटू में हाइट, हाइट कितना है फोर, अब बराबर है कितना क्षेत्रफल थर्टी सिक्स, क्षेत्रफल थर्टी सिक्स, दूसरे ये दो बार में और दूसरे ये अट्ठारह बार में, यानी कि x का वैल्यू कितना हो जाएगा तीन उधर जाएगा तो अट्ठारह में से तीन जाएगा तो पंद्रह, यानी कि यहाँ ये x का वैल्यू कितना निकल गया पंद्रह, यानी कि ये टोटल कितना हो जाएगा, ये टोटल लेंथ हो जाएगा ये तीन और ये पंद्रह, ये टोटल अट्ठारह। ओके, यानी कि बड़का वाला त्रिभुज में से छोटका वाला त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल दीजिए, त्रिभुज क्यू पी आर माइनस त्रिभुज क्यू पी एस, ठीक है, त्रिभुज क्यू पी आर में से त्रिभुज Q P S, Q P S को घटा दीजिए। देखिए हम इतना लिख रहे हैं आपको बताने के लिए, नहीं तो हम डायरेक्ट कर सकते थे छत्तीस माइनस छः बराबर तीस आंसर, इसका आंसर क्या आएगा तीस आएगा। ओके, तो सबसे बड़का वाला त्रिभुज का क्षेत्रफल one by two into base, ऐसे हमको सबसे बड़का वाला त्रिभुज का क्षेत्रफल तो दे ही रखा था छत्तीस, तो छत्तीस माइनस यहाँ इसका क्षेत्रफल one by two into base into height हम लोग निकाले थे, ये, ये इसका निकाल लीजिए, नहीं निकला है, ये one by two into base, base कितना था तीन इंटू में हाइट चार, दो दूना चार तो तीन दूना छः, छत्तीस माइनस छः तो तीस, ठीक है, देख लीजिए तीस, ए नंबर मैंने पहले ही बोला था, ठीक है, क्वेश्चन में कोई दम नहीं है। हाँ, ये बड़का वाला त्रिभुज का क्षेत्रफल दे रखा था, ये छोटका वाला निकाल कर घटा दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। इतना तो बताने के लिए हम किए हैं। चालीस नंबर, पाँच व्यक्तियों का औसत वजन छिहत्तर किलोग्राम है, ठीक है, पाँच गो व्यक्ति है जिसका एवरेज दे रखा है छिहत्तर, तो योग्य फल की बात करेंगे तो छिहत्तर गुना पाँच करना होगा, ठीक है, तो छः पचे तीस, सात पचे पैंतीस और तीन अड़तीस, यानी कि तीन सौ अस्सी के जी क्या हो जाएगा योग्य फल, तीनों पाँचों का योग्य हो गया। जिसमें से क्या आपको चार गो का वजन दे रखा है, तो चारों का वजन दे रखा है तो आपसे पांचवें व्यक्ति का वजन पूछा है, तो यहाँ चारों का वजन जोड़कर इसमें से घटा दीजिए, ठीक है। तो देखिए चारों का वजन अगर हम लोग जोड़ लेते हैं, एक पाँच एक छः चार दस दो बारह, आठ सात पंद्रह और एक सोलह, सोलह छः बाईस और एक तेईस, तेईस और सात तीस, यानी कि तीन सौ दो। अब घटा लीजिए, तीन सौ अस्सी में से तीन सौ दो घटाइएगा तो कितना आ जाएगा अठहत्तर के जी। तो जो पांचवा व्यक्ति है उसका वजन कितना हो जाएगा अठहत्तर के जी, बी नंबर। ओके, आगे फोर्टी वन, दस सेंटीमीटर त्रिज्या एवं दस सेंटीमीटर ऊंचाई वाले पीतल के शंकु को ढालकर एक गोला बनाया जाता है। ढले हुए गोले की त्रिज्या का लगभग होगा ये बताना है। तो देखिए आपको आ, किससे बनाया जा रहा है, शंकु से। तो शंकु का क्षेत्र, सॉरी शंकु का आयतन क्या होता है one by three pi r square h, और इसको ढाला किसमें जा रहा है गोला में, तो बराबर हो जाएगा गोला का आयतन, गोला का आयतन होता है four by three pi r cube. One by three, देखिए पाई दोनों में कॉमन है, कट जाएगा, थ्री से थ्री कट जाएगा, लेकिन यहाँ आर स्क्वायर नहीं कटेगा, ओके, क्योंकि शंकु का अलग ढांचा होता है, गोला का अलग। तो यहाँ पे बचा आर स्क्वायर, शंकु है ये, शंकु का त्रिज्या दे रखा है दस, तो दस का स्क्वायर करेंगे तो एक हज़ार इंटू में एच, एच कितना दे रखा है दस सेंटीमीटर, तो गुना दस बराबर फोर इंटू में आर क्यू, ठीक है, गोला का त्रिज्या है आर क्यू तो आर क्यू, अगर आर निकालेंगे तो यहाँ क्यूबिक रूट हो जाएगा, यानी कि तीन गो इधर एक पर एक दो तीन चार, अब बट्टा में चार, चार से इसको काट दीजिएगा तो कितना आएगा चार दूनी आठ, दो पाँच चौका बीस पर डबल जीरो यानी कि पच्चीस सौ। अब पच्चीस सौ का यहाँ क्यूबिक रूट निकालना है, क्यूबिक रूट निकालना है, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, छः का स्क्वायर, देखिए ये अप्रोक्स में आएगा, छः का स्क्वायर छत्तीस, पच्चा पच्चीस नहीं, चार चौका सोलह, सोलह चौका चौंसठ। देखिए यहाँ पे कुछ ऐसा गुना कीजिए कि पच्चीस सौ के निकट आ जाए, तो तीन वो, तो आप देखिए कि six into six into six करने पे कितना आता है, छः एक छत्तीस, छत्तीस छक्के कितना होता है, छत्तीस छक्के छत्तीस अट्ठारह। यहाँ हमारे अंदाज से सेवन पॉइंट वन के निकट आना चाहिए। देखिए गुना कर लेते हैं, छः एक छत्तीस गुना में छः, हमको पच्चीस सौ के अप्रोक्स में छः एक छत्तीस, छः तिरी अट्ठारह और तीन इक्कीस, यानी कि दो सौ सोलह आ रहा है, जो कि पच्चीस सौ के अप्रोक्स में है। हमारे अंदाज से आंसर होगा सिक्स पॉइंट थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। लेकिन सात का जब क्यूब करेंगे तो ये सात का क्यूब होता है सात सौ उनतीस, जो कि सात सौ उनतीस होगा, पच्चीस सौ से बहुत आगे चला जाएगा, ओके। और यहाँ पे पॉइंट थ्री था, थ्री का भी कुछ वैल्यू आता, ठीक है। आगे बयालीस, साइन साठ का मान होता है root three by two, sine sixty root three by two. आगे देखिए फोर्टी थ्री, पैंतालीस रुपये प्रति किलो चावल बेचने पर एक दुकानदार को बीस प्रतिशत की हानि होती है। बीस प्रतिशत लाभ कमाने के लिए, अब देखिए कि बीस प्रतिशत की हानि हुई यानी कि अस्सी पे बेचा होगा और बेचा कितना में, पैंतालीस रुपया में। कहता है बीस प्रतिशत का लाभ प्राप्त करना है तो एक सौ बीस प्रतिशत निकाल दीजिए तो एक सौ रुपया में बेचेगा। तो बस एक्स का वैल्यू निकालिएगा तो पैंतालीस गुना एक सौ बीस और बट्टा में अस्सी, एक जीरो से एक जीरो, चार दूना चार तिहाई कितना हो जाएगा, पैंतालीस दूना नब्बे, पैंतालीस एक सौ पैंतीस बट्टा दो, एक सौ पैंतीस बट्टा दो का मतलब होता है सड़सठ रुपया पचास पैसा, ठीक है, ये नंबर ऑप्शन, ठीक है। आगे पैंतालीस देखिए क्या कहता है, पंद्रह एक्स क्यूब इंटू वाई पे पावर फोर और बारह एक्स स्क्वायर इंटू वाई पे पावर फाइव का लघुत्तम समावर्तक एल सी एम बताना है, लोअर कॉमन मल्टीपल, ठीक है। तो देखिए इसका डायरेक्ट आप कर सकते हैं, पंद्रह और बारह का एलसीएम लीजिएगा तो कितना होगा, पंद्रह और बारह का एलसीएम होगा साठ, ठीक है। अब पंद्रह और बारह का एलसीएम साठ हो गया तो ऑप्शन में आपको साठ एक ही दिख रहा है, डी नंबर साठ इंटू में एक्स क्यूब। अब देखिए होता है क्या है कि जो भी जो भी हमको सेम सेम मिलेगा उसका पावर देखिए, पावर जिसका ज़्यादा होगा वो लिखाता है। तो इसमें x पे पावर थ्री है, x में x का स्क्वायर है, तो x पे पावर थ्री वाला पावर ज़्यादा है तो x पे पावर थ्री, इसमें y पे पावर फोर है, इसमें y पे पावर फाइव है, तो ये पावर वाला ज़्यादा होगा y पे पावर फाइव। साठ एक्स क्यू इंटू वाई पे पावर फाइव जो कि डी नंबर है। या फिर आप निकाल भी सकते हैं, एलसीएम निकालने जैसे आता है वाई पे पावर फोर, बहुत ही आसान प्रश्न है, ठीक है। बारह एक्स स्क्वायर इंटू वाई पे पावर फाइव, भाग क्या होता है कि जो कट जाए, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे थ्री इसको काटने के लिए x square y to the power four से भाग कर सकते हैं। देखिए तीन से जब इसको काटेंगे तो तीन पच्चे पंद्रह, देखिए वाई स्क्वायर से वाई क्यूब पे कट जाएगा तो एगो एक्स बचेगा, एगो एक्स पे वाई पे पावर फोर, वाई पे पावर फोर कट जाएगा तो यहाँ सिर्फ यही बचेगा। यहाँ तीन से काटेंगे तो ये चार तीन बारह, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, एक्स टू दी यहाँ y to the power four में से y to the power five घटेगा तो सिर्फ बचेगा क्या वाई। अब एलसीएम क्या होता है, सभी को आपस में गुना किया जाता है, पाँच चार तीन को गुना करेंगे तो साठ होगा, यहाँ एक्स है यहाँ एक्स स्क्वायर है तो एक्स क्यूब हो जाएगा, यहाँ वाई पे पावर फोर है यहाँ वाई है तो y to the power five हो जाएगा। ठीक है, समझ गए। आगे फोर्टी सिक्स, निम्न में से कौन सा भिन्न बड़ा है। ठीक है, ए नंबर ऑप्शन है तीन बट्टा चार, ऊपर में अपने मन से एक जीरो बैठा दीजिए, सात चौका अट्ठाईस पॉइंट दो जीरो पाँच चौका बीस। ओके, बी नंबर ऑप्शन है चार बट्टा पाँच, ऊपर में जीरो बैठा दीजिए, आठ पचे चालीस। सी नंबर ऑप्शन है पाँच बट्टा छः, ऊपर में जीरो तो आठ छः का अड़तालीस पॉइंट दो जीरो, आठ थ्री छः थ्री अट्ठारह। ठीक है, डी नंबर ऑप्शन है सात बट्टा आठ, ऊपर में जीरो, आठ सते छप्पन, आठ ही आठ चौंसठ पॉइंट छः जीरो, फिर आठ सते छप्पन। सबसे बड़ा कौन सा दिख रहा है, आठ पॉइंट सात, आठ, सात पॉइंट पाँच, आठ पॉइंट तीन, तो सबसे बड़ा ये है एट पॉइंट सेवन, यानी कि डी नंबर ऑप्शन। ओके, आगे देखिए फिफ्टी टू, निम्नलिखित पाई आरेख दिसंबर 2017 तथा भारत के विभिन्न बैंक द्वारा संसाधित गैर निष्पादनीय परिसंपत्तियों एन पी ए के बारे में जानकारी प्रदर्शित करता है। यदि सभी बैंकों के तहत कुल एन पी ए तीन लाख करोड़ है तो कौन से बैंक का एन पी ए अन्य बैंक की तुलना में सर्वाधिक है, ये बताना है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, कहता है लास्ट में देखिए ऊपर वाला से कोई मतलब नहीं है, नीचे में डायरेक्ट देख लीजिए कि कौन सा बैंक का एनपीए अन्य बैंकों की तुलना में सबसे अधिक है। तो जिसका प्रतिशत में वैल्यू सबसे अधिक होगा वो अन्य बैंक से सबसे अधिक होगा। ठीक है, जाहिर सी बात है कि आप ए नंबर को देख रहे हैं कि इसका तीस प्रतिशत है, यानी कि इसका सर्वाधिक होगा अन्य की तुलना में, क्योंकि अन्य जो भी बचा वो पच्चीस है, पंद्रह है, पाँच है, बीस है, पाँच है। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा जो मिलेगा उसको इसको मिलेगा ए को। सो राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन ए। करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। ओके, प्रश्न के लैंग्वेज भी कह रहा है कि कौन सा बैंक का एनपीए अन्य बैंकों की तुलना में सर्वाधिक है, तो अन्य बैंक ये सब हो गया, इसके तुलना में ये क्या है, सर्वाधिक है। ओके, नेक्स्ट साठ नंबर देखिए क्या कहता है।
एक किले में 150 व्यक्तियों के लिए 50 दिनों का भोजन का प्रावधान था। 20 दिन के पश्चात 50 व्यक्ति किला को छोड़ देता है, बाकी बचा भोजन कितने दिन तक चलेगा ये बताना है। तो 150 व्यक्तियों के लिए 50 दिनों का भोजन था। कहता है 20 दिन के पश्चात, इसमें से 20 दिन हो चुका है तो 20 को घटा लीजिए। 50 व्यक्ति किला छोड़ दिया, पहले 150 व्यक्ति था, 50 को व्यक्ति किला छोड़ देगा तो 100 व्यक्ति में ही भोजन चलेगा, जो भी बचेगा सोच। 150 इंटू में एक 50 में से 30 घटेगा, सॉरी 50 में से 20 घटेगा तो 30, और बट्टा में 100, एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, यानी कि पंद्रह तिहाई पैंतालीस दिन, यानी कि किला में जो बचा हुआ भोजन था अब कितने दिन और चलेगा तो 45 दिन। ओके, आगे 73, संख्याओं के निम्नलिखित सेट की माध्यिका ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है? माध्यिका। तो माध्यिका सबसे पहले ज्ञात करने के लिए या तो इसको बढ़ते क्रम या तो घटते क्रम में अरेंज किया जाता है। ओके, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, पहले बढ़ते या घटते क्रम में अरेंज करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बढ़ते ही क्रम में अरेंज करते हैं। तो सबसे पहले होता है छोटा वैल्यू यानी कि 11, उसके बाद फिर आएगा 11, उसके बाद इससे छोटा वैल्यू 11, एक बार और है तो 11, फिर कम, अब आएगा इससे बड़ा 12, एगो 12, उसके बाद 12 यहाँ एगो दो गो, तो दो गो और 12 आएगा। इसके बाद 13, एक यहाँ 13, एक यहाँ 13, दो गो 13 तो 13 13। उसके बाद 14 है क्या, तो देख लीजिए 14 यहाँ पे हमको दिख रहा है तो एक 14 आएगा। 15 देखिए एक दो, दो बार 15 है तो 15 15 दो बार। अब 16 है नहीं है, 17 भी नहीं है, 18 एक बार दो बार है, यानी कि दो बार क्या है 18 है, तो 18 18। ओके, अब क्या करना है, माध्यिका में तीन इधर से छाटेंगे तो तीन इधर से छाटेंगे, फिर दो बढ़ाएँ इधर और तो दो इधर और बढ़ा दिए, इधर एक और बढ़ाएँगे तो इधर भी एक और बढ़ाएँगे, तो बीच में जो संख्या बचता है वही माध्यिका होती है, यानी कि बीच में जो संख्या क्या बचा तेरह, तो माध्यिका का वैल्यू क्या हो जाएगा तेरह। ठीक है, बी नंबर, आई होप समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। देखिए इक्यासी प्रश्न है, सेक पे power four theta minus sec square theta किसके बराबर होगा। तो आप यहाँ पे डायरेक्ट ऑप्शन से भी कर सकते हैं या फिर ऑप्शन से नहीं, माफ़ कीजिएगा, ट्रिपलेट से तीन चार पाँच। कैसे करना है वो मैं बता देता हूँ। दोनों में से अगर हम लोग सेक स्क्वायर थीटा को कॉमन ले लेते हैं तो यहाँ क्या बचेगा, सेक स्क्वायर थीटा अब माइनस में वन। ओके, ऐसे तो यहाँ पे टेन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, tan square theta into sec square theta. ठीक है, देखिए सेक थीटा क्या होता है? सेक थीटा होता है क्या? कर्ण बट्टा आधार, कर्ण बट्टा आधार। ओके, कर्ण पाँच होगा तो आधार मान लीजिए चार को। ओके, तो सेक यानी कि यहाँ पे पाँच बट्टा चार का होल स्क्वायर इंटू में यहाँ भी करेंगे तो पाँच बट्टा चार का होल स्क्वायर और माइनस में वन, ठीक है। पाँच का स्क्वायर पच्चीस बट्टा चार का स्क्वायर सोलह इंटू में चार चौका सोलह, पच्चीस में से सोलह जाएगा तो नौ बट्टा सोलह, पच्चीस नामा होता है दो सौ पच्चीस और सोलह का स्क्वायर होता है दो सौ छप्पन, ये आया, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, ऑप्शन में भी पुट करेंगे और जो ऑप्शन हमको इतना दे देगा वही मेरा आंसर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस है जो कि नहीं आएगा, ठीक है, आ, आ भी सकता है ना भी आ सकता है, तो देख लेते हैं चेक करके। A number tan square theta, tan क्या होता है, लंब बट्टा आधार तीन बट्टा चार, तीन का स्क्वायर सोलह और चार का स्क्वायर सॉरी तीन का स्क्वायर नौ बट्टा में चार का स्क्वायर सोलह, लेकिन माइनस में है तो नहीं आएगा, ठीक है। तो B number option direct check कीजिए, प्लस वाला तीन, यहाँ पे टेन पे पावर फोर है, ठीक है। तो यहाँ पे लंब बट्टा आधार होगा तीन पे पावर फोर, तीन तीन नौ नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस तीन इक्यासी बट्टा में चार का स्क्वायर सोलह, सोलह चौका चौंसठ, चौंसठ चौका होता है, चौंसठ चौका चार चौका सोलह, सोलह चौका चौंसठ, और चौंसठ गुना चार, चार चौका सोलह और छः चौका चौबीस और एक पच्चीस, दो सौ छप्पन तो इधर आ गया। आप प्लस टेन स्क्वायर यानी कि चार तीन का स्क्वायर नौ और बट्टा चार का स्क्वायर सोलह, सोलह और दो सौ छप्पन का एलसीएम लीजिएगा तो दो सौ छप्पन, ऊपर में इक्यासी ही रहेगा प्लस सोलह का पहाड़ा कितना बार पढ़ेंगे तो दो सौ छप्पन आएगा, तो सोलह एकम सोलह और सोलह छः सोलह बार में सोलह नामा कितना होता है नौ, सोलह नामा नौ छः चौवन के चार, फिर नौ एकम नौ पाँच चौदह, एक सौ चौवालीस, जोड़ दीजिए चार एक पाँच आठ चार बारह एक और एक दो आ बट्टा में दो सौ छप्पन, यानी कि दो सौ पच्चीस बट्टा दो सौ छप्पन, दो सौ पच्चीस बट्टा छप्पन, यानी कि बी नंबर ऑप्शन में पुट करने पे आया। ओके, तो ये हो गया क्या आ, मेरा जो ट्रिपलेट मेथड है वैल्यू पुटिंग करके, ठीक है। Eighty two cos A plus cos square A बराबर वन, तो आपसे पूछा है sine square A plus sine to the power four A का मान बताना है कि क्या होगा, ठीक है। यहाँ से अगर हम लोग इसको निकालते हैं कॉस ए, तो ये उधर जाएगा तो वन माइनस हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए, तो वन माइनस कॉस स्क्वायर होता है साइन स्क्वायर ए, ठीक है, क्या हो जाएगा sine square A, one minus क्या होता है साइन स्क्वायर ए, इतना तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अच्छा, और sine square A plus cos square A बराबर होता है वन, इसको आगे हम क्या कर सकते हैं, तो इसको इसी प्रकार रहने देते हैं, ठीक है। इसको अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो इसको हम लोग लिख सकते हैं साइन स्क्वायर ए प्लस, इसको साइन पे पावर फोर को लिख सकते हैं साइन स्क्वायर ए का होल स्क्वायर, इस प्रकार। ओके, अब देखिए कि साइन स्क्वायर ए का वैल्यू दे रखा है कॉस, ठीक है, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं साइन स्क्वायर ए और प्लस इतना के जगह पे लिख सकते हैं कॉस, तो यहाँ हो जाएगा cos square A, sine square A plus cos square A बराबर होता है वन। फार्मूला होता है sine sine square theta plus cos square theta one, so right answer A number. Okay, यहाँ भी आप ट्रिपलेट पुट करके आंसर ला सकते हैं। ओके, चलिए तो आगे देख लेते हैं प्रश्न। देखिए 83, एक बहुभुज की नौ भुजाएं, उसका प्रत्येक आंतरिक कोण कितना होगा। जब आंतरिक कोण पूछे तो क्या कीजिए, N minus two by N into one eighty, आपका क्या निकलेगा आंतरिक कोण। एन क्या होगा, भुजाओं की संख्या, तो नौ गो भुजा है, nine minus two by nine into में वन एट्टी, नौ दूना यानी कि बीस बार में नौ में से सात जाएगा तो दो, सॉरी नौ में से दो जाएगा तो सात, सात गुना में दो चौदह, यानी कि एक सौ चालीस डिग्री। ओके, तो दोस्तों वीडियो यहीं पे समाप्त होगी। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे नेक्स्ट जो टेस्ट सीरीज है उसको। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।